आप दोस्तों आप देख रहे हैं वेस करणी न्यूज चैनल पर असद्धिन वैसी की वाइरल तस्वीरे जो एक जिम की ओपनिंग को लेकर हैं एक जिम के इफ्तिता को लेकर हैं यह तस्वीरे इतनी खास क्यों हैं क्योंकि असद्धिन वैसी की वीडियो असद्धिन वैसी की जिम और एक्सेसाइज को लेकर एक बयान भी है अपने उस बयान के अंदर क्या कुछ उन्होंने कहा मुस्लिम नौजवान और उम्मते मुस्लिमा के वो नौजवान जिनके पेट बढ़े हुए हैं उनको लेकर असद्दीन वैसी का क्या एहम पैगाम है वो बयान शायद आपन नहीं सुनाओगा तो आएव बयान आपको सुनवाता हूं सुने और उसके बाद जरूर शेयर करें नौजवानों मैं तुम से अपील कर रहा हूं एक्ससाइस करो अपनी सहत को अच्छी रखो यह नहीं कि तुम को बाड़ी बिल्डर बन जाओ मगर इतनी तो सहत तुमारी ह होना कि अगर तुम को को एक पंच मारा तो तुम गिरना नहीं तुम उटके खड़े हो जाना इतनी तो सहत तुमारी होना और अपनी सहत का ख्याल रखो पेटों को कम करो पेट नहीं रहना पेट नहीं रहना याद रखो हम किसकी उम्मत हैं हम किसकी उम्मत हैं जिन्हों ने अपने पेट पर दो दो फत्तर बान लिये थे जंगे खंदख में दो दो फत्तर बान लिये थे सहाबा एक एक फत्तर बाने तो सब्स गुम्मत के मकी ने कहा देखो मैंने दो दो फत्तर बान लिये खुँ अपने सहथ का ख्याल रखो इम्मतों को बुलंद रखो इमानी ताखत में जाफा करो रुहानी ताखत में जाफा करो अल्ला की जात पर तवक्ल करो और जब कोई ऐसा वाखे आता तो अपनी जबान से पकार करको हजबुन अल्ला उनेमल वकील उनेमल मौला उनेमल नसीर हिंदुस्तान का सम्वीधान हमार को पर्टेक्शन देता है खानूनी तोर पर हम को पर्टेक्शन देता है नौजोवानों मैआव से अपील कर रहा हूँ बुजरगों मैआव से गुजारिश कर रहा हूँ अपने बच्चे और बच्चियों को Constitution Lawyer बनाओ अब बहुत हो गया डाक्टर इंजिनियर बहुत चमड़े का कारवारा आप कर लिए बहुत उसकी जुरत नहीं है अब Constitution Lawyer बनाओ वकील बनाओ जिसको सम्विधान मालूम जिसको Constitution मालूम अगर हमारे Community के अगर साव बच्चे Constitution Lawyer के एक्सपार्ट हो जाएंगे और साव में से सुव बीस डिल्ली में सुप्रीम कोट में रहे कर Constitution को पोटेक करने की बात करेंगे तो ये संग परिवार के लोगों की मीन हरा हो जाएगी हमको Constitution Lawyer को पैदा करना है और अल्ला ने हमको धिया है हमारे पास खाबिल तरीन बच्चे और बच्चिया है अब इनको इंजिनिरिंग और मेडिसन को छोड़ कर इनको Constitution Lawyer बनाओ अपनी खियादत को मजबूत करो मुटहिद रो और याद रखो अल्ला के रसूल सले लाओ लिए सल्म के अदीश है कि अल्ला हमेशा बड़ी जमाद का साथ देता ये उल्मा एकराम ने का मैंने नहीं का मैंने उल्मा एकराम की जबान से सुना उनकी तहरीलों को पड़ा और फारुख याजम ने क्या फर्माया था कि ख्यादत से इश्चमायत पैदा होती है और इतात और फर्मावरदारी से ख्यादत मजबूत होती है अपने मसलक पर रहो आप